हेलो एबरीवन वेलकम है आपका मेरी किचन में आज मैं आपको हलवाई स्टाइल पसादी पार्टी में बनने वाली बहुती टेस्टी आलू गोबी की सबजी बनाना बताऊंगी आलू गोबी की सबजी को हम जटपट घर पर बना सकते हैं तो सबसे पहले मैंने 500 ग्राम का एक फूल लिया था और इसको मैंने छोटे छोटे पीसिज में काट लिया है तो गोबी को हमें बहुत ध्यान से काटना होता है क्योंकि इसमें छोटे छोटे कीड़े होते हैं इसलिए मैंने गोबी को काट करके गरम पानी में अच्छे से दो लिया है ये मैंने दो मीडियम साइज की आलू लिये हैं तो इनको भी मैंने छोटे छोटे पीस काट लिये हैं तो फ्रेंड अब हम इनको माईक्रोवेव में कूप कर लेती हूँ तो माइक्रोवेव के अंदर मैंने ये बाउल रख दिया इसके और इसको मैं एक मिनट के लिए चला करके छोड़ दूंगे इतने हमारी गोबी और आलू कुक हो रही है मैंने गैस का फ्लेम ओन कर दिया और इसको मैंने एक कड़ाई रख दिया है कड़ाई में मैंने इसरसो का तेल डाल दिया है तो फ्रेंट्स अगर आपके पास माइक्रोवन नहीं है तो आप इसको कड़ाई में सबसे पहले फ्राई कर सकते हैं तो यह हमारा जो गोबी आलू अच्छे से कुक हो गया है मैंने माइक्रोवन से इसको निकाल करके बाहर रख दिया है और तेल में गरम होते ही मैंने इसमें डाल दिया है एक चम्मत जीरा और जैसे ही हमारा जीरा भून गया मैंने इसमें प्याज का जो बारिक चोप किया हुआ था ये डाल दिया है तो प्याज को हम भून लेते हैं जैसे ही हमारा प्याज थोड़ा सा भून गया है तो इसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच सो पोर्धनिया का पाउडर डाला है कटे हुए टमाटर ढाले इसमें कि अ कि तो टमाटर को डालने के बाद था मैंने इसमें एक छंवा जदी फाबर डाला है कि एक छंवा आजमा neues गोड़ डाला है तो प्रेंश कमक मिर्च को आप अपने कर अकोडिंने कम या जादा डाल सकते हो तो इन मसालों को हम medium flame पर अच्छे से भूनते रहेंगे और ये मैंने इसमें थोड़ा सा हिंग डाल दिया मसालों को हम तब तक भूनते रहेंगे जब तक इसमें साइड से तेल निकलना शुरूना हो जाई तो आप देख सकते हो हमारे जो मसालों अच्छे से भून गए है और साइड से तेल भी निकल रहा है तो अब मैंने इसमें एक बड़ी चम्मच मलाई डाल दी है आप इसकी जगए क्रीम वगेरा भी डाल सकते हो तो मलाई से बहुत अच्छा टेश्ट आता है और दो चम्मच के करीब मैंने इसमें फ्रेस दही डाली है तो फ्रेंड्स मलाई और दही डालने से हमारे जो फुलगोवी का कलर भी बहुत अच्छा आता है और इसका टेश्ट तो ला जवाब आता है तो दही और मलाई को हम मसालों में अच्छे से भूल लेते हैं तो अब मैंने लिए हैं ये गोबी और आलो तो ये एकदम सोट हो गए है क्योंने मैंने इनको माइक्रो ओवन में अच्छे से कुक कर लिया था तो फ्रेंड्स आप इनको कड़ाई में सबसे पहले फ्राई कर सकते हैं अगर आपके पास ओवन नहीं है तो आप इनको कड़ाई में सबसे पहले तेल में फ्राई कर सकते हैं आलो और गोबी को डाल कर मसालों में अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम इसको ढख करके तीन मिनट के लिए छोड़ देते हैं तो इसको पकते हुए तीन मिनट हो गए हैं और मैंने ढखकन हटा दिया इसका और अब हम इसको देख लेते हैं एक बार हमारी आलोगों भी की सबजी बन के तयार हो गई है बहुती टेस्टी एकदम लाजबाब सबजी बन गई है तो यह मैंने एक चमच इसमें गरम मसाला डाल दिया तो गरम मसाला हम हमेशा सबजी बनने के बाद ही डालते हैं इससे हमारा जो सबजी का टेस्ट बहुती अच्छा आता है ये मैंने ताजे हरे धन्या की कुछ पत्ती ली है इनको भी मैं चाकू से काटकर इस पर डाल देती हूँ तो फ्रैंट्स इस तरिके से आप हलवाई स्टाइल आलोगोबी की सबजी घर में जब भी आपका मन करें जटपट बना सकते हैं बहुती टेस्टी सबजी लगती है एक बार आप बना करके देखिए बहुती टेस्टी लगेगी तो फ्रेंट्स ऐसी ही हमारी recipe को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अब मिलती हूँ अगली वीडियो में अगली recipe के साथ तब तक के लिए बाई बाई